प्रेंट भूमी कल्याट परिशत और हिंदुवादी संख्ठनों ने आज नगली सरकिल पर फिल्म पठान का विरोध किया फिल्म में दीपी का पादुकोन द्वारब भगवा रंग के अंतवस्तर पहन ने शाहरुक के साथ फिल्माई गए गाने पर हिंदुवादी संख्ठनों ने विरोध परदशन करते हुए दोनों के पोस्टर जलाकर इनके खिलाफ जमकर नारे बाजी की इस अवसर पर ब्रजभूमी कल्यान परिशद के राष्ठे संयोजक पंकज गुपता के साथ विश्वी इंदु परिशद वै बजरंग दल के कारे करताओं से इत सर्व समाज के लोग भी मोजूद थे ब्रजभूमी कल्यान परिशद से जुड़े पंकज गुपता ने बताय कि हिंदी फिल्म पठान में सोची समझी साजिश के तहत जिस तरह से त्याग का प्रतीक भगवा को गलत तरीके से दिखाया गया है तता फिल्म में हिंदू की आस्था के मुल्यों को गलत तरीके से पेश किया गया है यह सोची समझी साजिश है इसके लावा जिस तरह से अशलीलता फिल्म के गाने में हीरोईन दीपीका को भगवा रंग के वस्तर पहना कर दिखाई गई है उसको लेकर सरुस समाज में आक्रोश बना हुआ है उन्होंने कहा कि पठान फिल्म का अलवर सहीत राजसान में विरोध किया जाएगा और उसे सिनेमा हॉल में नहीं चलने दिया जाएगा तो यह हिंदू समाज और बाहुना के साथ किलवाड है और उनको चेताव नहीं देना चाहते हैं बालीवुड को कि यह फिल्म अलवर और राजस्तान में ही नहीं पूरे इंदू स्थान में नहीं चलने देंगे और रिंदू समाज जो है इसका बढ़पुर जो विरोध करत आज कर जलाएगे हैं आपके आज ही जो पोस्टर जलाएगा है जो यह जो पतान फिल्म के पोस्टर जलाएगा है और इनको बैं करने की मांगी है